स्वागत है दोस्तों आपका जोग्रफी विद वसी महमद चैनल में मैं आपका दोस्त वसी महमद आपके लेकर आगया फिर एंटीए यूजीसी नैट जे आरेव परिक्षा जुलाई दो हजार अठारा का जो एक्जाम हुआ था भूगोल विसे का उसके ये 50% एक से लेकर 50% आज हम हल करेंगे और कुछ महत्पून बिंदू भी समझेंगे प्लीज वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए तो आप टैंसर ना ले वीडियो को पूरा देके आपको बहुत साहता मिलेगी आने वाले एक्जामों में तो पहला प्रसन है इसमें आपका भू अभी नती की अव अब्भानगार नहीं किस ने दिती दोणों ने मिलंके देती हाल वेट को द्यान रखनार दूसरा प्रसना आपके सामने है कि कौस्मों ग्राफीस सब्द का पिरतिपादन और उसे युरेनोहां ड्राफी में वीभाजित किस ने किया था ये आपको ध्यान रखना है बहुत important प्रslन है Humboldt में Humboldt ने किया था और एक्छी जोर याद रखना आपको हम बोल्ड ने पहली बार समताप रेखाओ का प्रियोग भी किया था मांचित्रозможно पर सबसे पहले सम्ताप रेखाओ का प्रियोग Humboldt ने किया था यह जर्मन का एक फहति ही महत्पून भोगोल वेकता था ये आपको ध्यान ञगना थ्यान को महान कि पूलِ मेथस भी कहा जाता यहिए आपको ध्यान रकना हम बोल्ड के बारे में हम बात बता रहें और उची जोर याद रखनी हई आपको हम्बोल किरंबध भुकोल को पिरधानता देता था और हमबोल्ड से संबंदा आप थोड के वीडियो देखना चाहिए तो प्लेिस्ट में डिस्करप्शन में लिंक है या प्लेइलिस्ट में को सी बर्गुरान ने प्रतिपादित किया था बर्गे प्रोन ने प्रतिपादित किया था चोथा प्रसने प्रिवाल भित्ती से संबंदे निमजन सिध्धान किसने प्रतिपादित किया था आपको ध्यान रखना बहुत ही important person है आपके लिए तो ये क्या था आपका Darwin ने किया था ये 1857 में इस सिद्धान्द को इन्होंने दिया था आगे देखते हम पांच वा प्रस्ट गुटेन बर्ग ऐ संतता किसके बीच पाए जाती है घनतु संबंधी जो प्रत्वी की परते हैं उसमें गुटेन बर्ग ऐ संबंधीता किसके बीच पाए जाती है याद रखना है और बहुत ही important person है आपके लिए तो ये प्रवार और क्रोड मलब प्रपटी और क्रोड के बीच पाए जाती है याद रखना प्रवार प्रवार का मतलब है आपका मेंटिल और क्रोड मेंटिल और क्रोड के बीच ये गुटेन बर ऐसम मद्धता पाई जाती है आगे देखते हैं नदी सम्तल की अवधाना किसने प्रतिपादित की थी याद रखना नदी सम्तल मतलब नदी सम्तल मतलब पैनी, पैन प्लेन, पिछले पेपर में भी मैंने जो सोल्फ कराया था, उसमें भी आया था यहाँ पर नदी सम्तल, इसको हम पैन प्लेन भी कह सकते हैं, याद रखना, फिक इस ने दीती हैं, आपकी क्रिक में ने दीती, यह आपको ध्यान रखना, सात्वा प्रसन आपके सामने आनत सैल इस्तर पर 36 रेका की दिशा को क्या कहा जाता तो इसको कहा जाता नतिल लंब ये आपको ध्यान रखना है अगला प्रसन है आठवा प्रसन आपके सामने अन्तै समुंद्री कैनियन के उद्गम पर आविलता धारा सिध्धान का प्रतिपादन किस ने किया था यह आठवा प्रसन आपके सामने है तो यह किस ने किया था आपको ध्यान रखना डेली ने किया था नोवा प्रस्ण बहुत इंप्रोटेंट कई बार आ चुका TGT PGT पे भी higher education में भी कई बार प्रस्णी आ चुका है और great first और second में भी आ चुका है पैटर नास्टर जील क्या है तो यह हिमानियों हिम नदियों सोपानों पर निर्मित होने वाली जील है यह ध्यानकना और इसके बारे में थोड़ा सा हम समझ लेते हैं यह हिम सोपानों पर बनती है हिम के जो सोपान होते हैं सीड़ी नुमा आकिर्ती हिम सोपान वहां पर बनत जिसे पेटा नास्टर जील कहते हैं यह ध्यानकना दस्वप्रास ने आपके सामने भूत काल की कुंजी वर्तमान है यह वाक्यांस की सवधार्णा से संबंदित है तो यह एक रूपता वात से संबंदित है और यह किस ने दिया था यह जैम्स हटन ने 1785 में दिया था यह आप तो आपको यह याद रखना है रेडियो सांड़ेस यंतर का प्रियोंक किया जाता है बारवा प्रस्था आपके सामने अभी कफाने हैं, आपका दक्षणी धूर्व निरंतर बर्व से ढखा रहता है, किंतु है पिर्ति एक vrsa, 8 cm से भी कम vrsa प्राप्त करता है, इसका यह होगी आपका, इसकी अबी सही है, दक्षिन दूर्ब में लगता तेज वर्फा वर्सा होती है तेज हवाय चलती है तेज हवाय चलती है दक्षिन दूर्ब में तो ये भी सही है मगर क्या है AR की सही व्याख्या नहीं देता इसका अंसर भी होगा यह आर दोनों से हैं पंद्टू 1988 ही विएक्षिया नहीं करता है। यह भताता है। दक्षणवर्त है है। एक्जाम में इसके बाद आपके सामने आदा ये थांड ठेड के तापमान प्रदेश और उनका तीई सूचकांग मुल्य याद रखना तो आपको धियां रखना है इसका तूंड्रा तूंड्रा जो है सबसे कम अवहोगा कब सबसे कम सूच कांग होगा उसका टुन्डरा का क्योंकि सबसे उपर है तो एक से पाँच डी का डी का आपका होगा दूसरा टैगा इससे उपर होगा थोड़ा टैगे का है आपका सी का पहला और सुक्ष्म सुक्ष्म है आपका 32,63 और मध्यवर्ती 64,127 तो इसका आंसर हो जाएगा एका तीसरा है तो एका तीसरा आपका इसम है तो इसका चोदे का आंसर हो जाएगा आपका सी यह आपको ध्यान रखना इसके बाद अगला प्रस्णा निमली कितमे से कौन सा अक्षांस करक पिरसांत मंडल कहलाता आपको याद रखना है बहुत इंपोटेंट है आपका करक पिरसांत कहा जाता तो 25 डिगरी नौर्थ 25 डिगरी नौर्थ कहा जाता यह आपको ध्यान रखना पिर आपको जोड़ा मीटर से क्या मापा जाता मिट्टी का घनत वापना आपा जाता है और स्पेक्ट्रो मीटर से आपका विकरन और जाम आपी जाती है और साइक्रो मीटर से तो यह डी का आपका दूसरा आ रहा है डी का दूसरा किसमें इसमें तो यह पहला सही हो जाएगा सोले का आंसर आपका ह है जोले का आंसर रोगा पहले का आपका तीसरा हो जाएगा है साइक्रोमीटर से सापक्षिक आदता ओपैडी मीटर से दूरी ना पिजाती तो इसका आंसर होगा आपका भी यह आपको ध्यान रखना सत्रुवा प्रसन आपके सामने है अमरीकन जलवायू विसेशक गे CW थान थ्वेट ने किस वर्स में विस्व की जलवायू के वर्गिकरण की स्कीम का संसोधन किया था यह आपको याद रखना है कब किया था संसोधन आपको यह बताना है 1948 में और यह सिधसां दिया क्प्था इनोंने इनोंने द travelers पर इखनार फर्स केस्व संसोधन संसो ह्यां था उसके बाद अगला प्रतान आप त्रक्षे का घनत है हर यह इन आपको मिलाना है तो 于ара-र्जा आपको ध्यान रखना है जुआरिये उर्जा आपकी इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं इसका आंसर है डी मतब पहले का आपका अनोनियों किर्या आपकी हो गई प्रत्वी का घुड़न और बी का आपका पहला हो जाएगा प्रत्वी का घनतु और सी का आपका हो जाएगा दूसरा घरसन इस्थला इसके बाद देखते हैं 19 वा प्रसन, अब घटक वास्पो उत्सरजन प्रिक्रियाय स्वेशन प्रकास संसलेशन, तो कौन किस्छ के लिए महतपुना, उसका परिड़ाम क्या है, यह प्रिक्रियाया है और उसका परिड़ाम क्या है, तो याल अब घटक CH4 मतलर मिथेन, रिकलता है यह आपको ध्यान रखना है स्वेशन से हमारे क्या रिकलता है CO2 और प्रिकास अंसलेशन में oxygen यह आपको ध्यान रखना तो पहले का तीसरा तो पहले का तीसरा आप में दो में हैं सी में और डी में पहले का तीसरा दूसरे का चोथा ये भी सही है सी का पहला उन्निस्वे का अंसर आपके सामने है सी पहले का तीसरा बी का चोथा हो जाएगा आपका सी का पहला हो जाएगा आपका सी ओटू और डी का दूसरा यह आपको समझ में जाओ विस्वा प्रसन आपक ये महासागर से उसकी सीमपता द्वारा संचालित होता है उपरेटन वायू परिसंचण वायू दाप के परेटन मांसुन प्रिवा के सर्जन से संबंदित होते हैं तो इसका ध्यान रखना आपको इसका आंसर है पहला ए और आर दोनों सही आरे की सही व्याख्या करता है यह आ 1880 तो पहले का जब तीसरा हो जाएगा तो पहले से तीसरे बी में है तो बी इसका अंसर हो जाएगा सीधा और मिलाने की जरूवत ही नहीं है तो पहले का तीसरा एक को तीसरे से मिला देंगे बी को चोथे से मिला देंगे सी को सी को दूसरे से मिला देंगे और रोमन अच को पहले से मिला देना तो इसका आंसर हो जाएगा 21 का आंसर हो जाएगा आपका बी बहुत ही सिंपिल है उसके बाद देखते 22 वा प्रस्ट निम लिखी तुमें से स्वेम अंडल होमोसफेर में सापेक्षिक रूप से एक्रियन आइडोजन गैस के विसाल भंडार का मुख्य सुरोत कौन सा है ये आपको ध्यान रखना है स्वेम मंडल में तो स्वेम मंडल में कौन है ये आपको बताना है तो स्वेम मंडल में जुआला मुखी गतीवी धियाए है ये आपको ध्यान रखना है कि बहुत इंप रआइक्जा में पूछा जा जोगा नच काफागेशा की और खिशक रही है तो पूर्व की और थ्यानकना नच का प्लेट जो कि दक्षनी अमेरिका महादीब है उसके पूरब में पाई जाती है ध्यानकना दक्षनी अमेरिका महादीब के पूरब में इसकी जो दिसाय खिसकने की जो प्लेटे खिसकती है वो पूरब की तरफ है ये आपको याद रखना नचका प्लेटे पूरी संपूर प्रत्वी पर 6 मुख्य प्लेटे पाई जाती है और लगबग 20 प्लेटे छोटी पाई जाती है आपको ध ध्यानकना 25 गहरी समुद्री जल अपनी लवड़ता के का तीर दवाव के अंदर नहीं रहता यह आपको ध्यानकना तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा यह सत्य है, यहां पर एक चीष आपको यह समझनी, जितने भी उच आक्षांसों के सतह पर लवड़ता कम होती है पर दाटक न लवरता जो डैने सिटी है हमारी वो उच अक्षां सूप की सतह पर उच अक्षां सूपर जो समुद्र की सतह है उस पर लवरता कम होगी मगर गेहराई में जैसे जाएंगे हम बढ़ती चली जाएगी और जब कि मत्दिय अक्षांसू कमें जो यह आपको ध्यान रखना है विश्वत रेखा पर स्वच्छ जल की प्राप्ति के कारण क्या होता जो विश्वत रेखा जीरो डिग्री वहाँ पर जो लवड़ता है आपकी वो लवड़ता उपर तो कमोगी मगर गहराई पर जाने पर अधिक हो जाएगी यह आपको ध्यान र और सबसे खारण आपके सागर और उसके खारी जील वोन जीन जिसे लेगवेन कहते हैं उसमे लवड़ता है 300 सो तीन सो से उपर उसकी लवड़ता है अगला प्रसन सत्ताइस वा प्रसन आपके सामने एंड्री पॉए अवस्था में उड़ जागा पिरवा उत्पादन में से स्वेशन की और स्थनांतिरत होता है जिससे ऑक्सिजन की मांग ऑक्सिजन की उपलब्दा से कम हो जाती है इसक अंसर है आपका बी यह और दोनों सही है मगर आरे की सही व्याक्या नहीं करता 28 वा प्रसन सजी पदादों में प्राकित प्रत्वी के निन्यान में प्रत्वी के ज्यादा वायो मास्क बायो भार बनाता है पहला याद रखना एचो सी लंबा वीडियो और इसलिए थोड़ा घटना होई जब यह डाइनासौर भव्य डाइनासौर विलूप्त हो गए यह ध्यान रखना मादीपिये विस्थापन सिध्धांत किस ने दिया था आप जानते हैं किस ने दिया था वेकनर महोदे ने दिया था तीस्वा प्रसन आपके सामने है रियोडी जैन्रो में तीन- चोदए मर्ज 1992 के दुनाна परियावार के विकासपाहाजित यू-एन सम्मेलिंकि अधिर्टत किस ने रही थी तो याद रखना इसका ब् Euch मोरीश एफ मोरिश एफिस्ट्रॉंग ने की थी ध्यान रखना मोरिश एफिस्ट्रउंग दुबारा यह थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है टीसवप्रसन हमारा हो गया मोरिस एफ इस्ट्रोंग उसके बाद चलते हैं हम 31 पर इकत्तिस प्रसन को मिलाना है आपको उत्सरजन और उत्सरजित ततू तो जुआला मुखी वन अगनी से क्या निकलती कार्बन मोनो आकसाइड दो डी का जब हम पहला लगाएंगे तो डी के दो पहले याद रखना जुआला मुखी का इसे निकलता आपका जुआला मुखी आपका जुआला मुख उका हो जाएगा 31 का आंसर ए बी बतीसव प्रस्ण आपके सामने निमली कित में से किस विद्वाने सामानी तता विषेज भुगोल के विद्वाज़न की नीव रखी यह कई बार बार रीपीट होता है आपका वारेनियस बंहाड वारेनियस 33 प्रसन आपके सामने निमली कित में से कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है याद रखना 33 प्रसन आपके सामने कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो पहला अलमसूदी रूटर एंड रियलिज्म ये अलमसूदी ने नहीं दी थी ये आपको ध्यानकना है ये बुख किसकी है हंकल की है इपने हंकल की पुस्तके ये आपको ध्यानकना उसके बाद 34 प्रसंट देखते हैं हम hydraulics slope theory किसने पिर्तिपादित की थी ये आपको ध्यानकना RA and Horton ये आप teだから पहला answer दिया प्रसंट था आपका इसका अंसर है जान स्टन ने यह आपको ध्यान लखना इसके बाद आगे देखते हैं इनका सही अनुक्रम है आपका सी पहले पैश्यल आया था फिर रेटना फिर टॉल यह आपको ध्यान लगना आगे देखते हैं रहन सेन के विभीन तरीकों और विभीन संस्कृतियों के लोगों के लिए एक ही परिवाण भिन अर्थ रखता है यह कथन निम्न संकलपनाव में से किससे संबंदित है यह संभव वाद संभव्य वाद से संबंदित है 37 का आपका अंसर हो जाएगा सी उसके बाद 38 प्रसंद देखते हैं संभवाद का विचार सवप्रतम किस विचार धारा के पंस से विक्सित किया गया तो यहाद आप जानते फ्रैंच पत से फ्रांस यसी भोगोल वक्ता उद्वारा फिर उसके बाद समझ भोगोली प्रिवकति का मुखे विचेर पार्थ उसके बाद देखते हैं 40 प्रसंद भोगोल के भाव उद्देशी और आमूल चूल रुपांतर के लिए निमली खित में से कौन सा एक परिपेक्ष्य जुम्यदार था यह आपको ध्यानक ना तो 40 वे का अंसर है आपका डी परिमाडी करण मतलब परिमाड किरांती यह आपको जानते ही यह उससे लिए गया 41 वा प्रसंद आपके सामने है 2011 की जंगर्णा के अनुसार भारत के निमली की दराजियों में से किस राजियों में नियुंतन लिंग अनुपाद दर्च किया गया इन में बताना आपको तो 41 का आंसर है आपका इन में बताना है सी इसमें सी है आपका पर्शिम बंगाल में सही है पहले नंबर पर सबसे कम दर्च किया गया हरियाना में फिर जम्मु कस्मीर में फिर सिक्किम में और फिर पंजाम में फिर उत्तर प्रदेस में उत्तर प्रदेस में 912 है आपको या रखना है और सबसे ज़्याद है केरल में उसके बाद देखते हैं हम यू एन डेमा ग्राफिक एयर बुग 10 2010 के अनुसार किस देश के उच्छतम जन्संक्या घनत प्रति एक वर किलोमेटर दर्च किया गया तो इसमें बंगला देश हैं आपको ध्यान अकना और संपूर्ण व प्रसन आपके सामने हैं बहुत इंपोटेंट है निमली कितमे कोन सा एक कथन केंद्री इस्थान सिद्धान की पिरभावी सीमा चिनहित करता है तो इसका आंसर में सीधा बता देता हैं आपको सी सेवागा समर्थन करने के लिए वो को आवसक संख्या चवाली सो प्रसन आप हो जाएगा और सरवादी के लिए नुपात आप जानते हैं कहां पर है केरल में सबसे कम हर्याना में नीचे देगा आरेक द्वार निमलीकित में किस मॉडल की व्याक्या होती है याद रखना केंद्री इस्थान मोडिल यह मैंने पहले ही बताया था कई बार एक्जामों में पूछा जा चुका यह आपकी क्रिश्टालर के सिद्धान से लिया गया आपका क्रिश्टालर ने दिया था केंद्री इस्थान मोडिल 1933 में यह आपको ध्यान रखना उसके बाद देखते हैं हम यह आरेक है इसका सीधा आंसर मैं आपको बता देता हूं नीचे दिगा आरे आरेक है यह बहुत आसान है इसको जोड़ा मिलाएंगे हम बस्ती सम आरेक है यह बस्ती पैटन है याद रखना है आपको रेखिये आरेक यह आपका इस रेखिये बन जाएगा और यह आपका गुच्छित बन जाएगा यह तारा नुमा बन जाएगा और यह बन जाएगा सम तो 47 का जो आंसर होगा वो आपका देखते हैं 47 का बैठेगा आपका बी 48 वा प्रसन है आपके सामने गुरू तु आकरसन मौडन के अनुसार आवस्तिती पर सेवा का विभाव उपियोग निमलिकित में कौन सा कथन इंगित करता है तो 48 का मैं आंसर आपको बता देता हूँ आप चारो विकल पढ़ लेंगे इसका सी आंसर है जनसक्या क्याकार के साथ पृतिक संबन और दूरी के साथ पृतिलोमन उड़ेंचास वा प्रसन आपके सामने ये जोड़ा मिलाना है आपको इसका सीधा मैं आंसर आपको बता देता आपके पहले से और C मिलाएंगे आपका C का तीसरे से ही और D को चूथे से ही तो इसका आंसर हो जाएगा उड़ेंचास का आंसर हो जाएगा B पचास वपरस्ण भारत के भारत में वराज्जियों के कि सम्हु में 2011 की जनगर्णा के अनुसार देश की कुल जनसंख्या का एक चोथाईस से अधिक जनसंख्या दर्च की गई थी 2011 की जनगर्णा के अनुसार तो इसका अंसर हो जाएगा आपका B उत्तर प्रदेश, मद्धे प्रदेश और करनाटक यहां पर एक चीज़ और धियान रखने है 2011 की जनगर्णा के नुसा सबसे अधिक जनसंख्या रखने वाला प्रदेश कौन सा है आपका टोटल प्रदेशों में उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पर महराष्ट, तीसरे पर बिहार, चोथे पर पश्शिम बंगाल यह आपको ध्यानक ना पहले पर उत्तर प्रदेश में जनसंख्या, दूसरे में महराष्ट, तीसरे पर बिहार, चोथे पर पश्शिम बंगाल आपको बता देता हूँ चोबिस का आंसर है आपका चोबिस का आंसर है आपका पहला पश्च तट अगर तट निकट तट अब तट तो ये बहुत इंपोर्टेंट वीडियो आपके लिए प्लीज आप चैनल को सब्स्राइब कर दें सेर कर दें मिलते हम अगले वीडियो में जिसमें हम पढ़ेंगे 551 से लेके 100 कोश्च जुलाई 2018 में जो एक्साम होता उसके